एवरीवन, स्वागत है आप सभी का teaching goals के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो, आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ कि एचबीएससी ने एक इंपॉर्टेंट मैसेज आपके सामने जारी किया है। जिन लोगों ने बायोमेट्रिक से रिलेटेड ये न्यूज़ है आपकी HTET की, जो आपका 2022 वाला एग्ज़ाम हुआ था उसकी बायोमेट्रिक की न्यूज़ है और ये कल आया है सत्रह तारीख को, ठीक है, सत्रह जनवरी को आया है। इसके अंदर आप सभी को क्या बताया गया है वो मैं आपको बता देती हूँ कि तीन से चार जनवरी को आपका एग्ज़ाम हुआ था और आपकी बायोमेट्रिक का जो पहला अवसर इन्होंने दिया था, फर्स्ट जो अपॉर्चुनिटी दी थी वो सोलह और सत्रह दिसंबर को दी थी। उसके बाद आपका जो बाईस और तेईस को दूसरा अवसर इनको दिया गया था, ठीक है, बायोमेट्रिक के लिए। बट फिर भी कुछ लोगों ने अपना बायोमेट्रिक जो है अभी तक नहीं कराया है, तो इस वजह से उनका जो है result due to late verification, ठीक है, लेट ड्यू टू वेरिफिकेशन के अभी तक वो रिजल्ट जो है वो उन्होंने जारी नहीं किया है, क्योंकि बायोमेट्रिक यहाँ पर बहुत से बच्चे जिन्होंने नहीं कराई है। तो कितने बच्चे हैं ये? ये 587 स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपनी बायोमेट्रिक नहीं कराई है और उनका रिजल्ट भी यहाँ पे जारी नहीं किया गया है। अब ये कौन है मुझे नहीं समझ में आ रहा है। तो ये 30 जनवरी को और 31 जनवरी को इनको एक आखिरी मौका दिया गया है भाई, 30 और 31 तारीख को आपको तीसरा अवसर दिया जा रहा है, आपको वहाँ पे भिवानी बोर्ड में खुद जाना है, ठीक है, और अपनी बायोमेट्रिक करनी है। तो आप जो कोई भी है, आपकी लिस्ट भी है नीचे, मैं आपको दिखा दूंगी। अपना एडमिट कार्ड लेकर के जाना है, ठीक है, और अपनी एक आईडी को लेकर के जाना है और अपना बायोमेट्रिक आप वहाँ पर जा कर के मुख्यालय अध्यापक भवन भिवानी में सेल्फ जा कर के अपना बायोमेट्रिक कराएंगे, तब आपका रिजल्ट यहाँ पे जारी किया जाएगा, ठीक है। तो लिस्ट दिखा देती हूँ कौन कौन है। देखिए ये लिस्ट है आपकी जिस जो आपकी 587 कुछ कैंडिडेट है, ठीक है, मीना कुमारी, ईश्वर, मोहम्मद मुश्ताक, शीतल और ये जो कोई भी है, ठीक है। तो आपकी आप अपनी ये जो मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगी ये पूरी लिस्ट, teaching goals नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, वहाँ पर आपको ये पूरी लिस्ट डाल दूंगी, तो वहाँ पे अपना नाम आप चेक कर लेना जिसका भी हो। बहुत लंबी लिस्ट है ये, ठीक है, अराउंड 587 कैंडिडेट है शायद, अगर मैं सही हूँ तो, ठीक है। तो आप जो कोई भी हो प्लीज़ अपने बायोमेट्रिक आप जल्दी से जल्दी कराइए, आपको तीस और इकतीस जनवरी का टाइम दिया गया है। सो यही न्यूज़ थी जो आपको इस वीडियो में देनी थी। Thank you, thanks for watching me.